हेलो फ्रेंड्स, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की video में हम लोग सीखेंगे कि हम video फाइल को html में कैसे एम्बेड करते हैं, किसी भी video फाइल को हम html में कैसे इंक्लूड करेंगे और html में video को कैसे प्ले करेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए video को स्टार्ट करते हैं।
तो देखते हैं।
How to embed video in H T M L. To embed video in H T M L we use video tag. हम video टैग का इस्तेमाल करते हैं video को एम्बेड करने के लिए html में। It can contain one or more video source at a time using video tag. ये एक से ज़्यादा video एक टाइम में क्या कर सकता है, कंटेन कर सकता है। किसकी मदद से? video टैग की मदद से। It support M P four, WebM and O G G format in all browser. ये जितने भी ब्राउजर्स हैं वो सब में ये सब जितने फॉर्मेट्स हैं इसको क्या करता है, सपोर्ट करता है। लेकिन ओ जी जी फाइल जो है हमारा वो सफारी ब्राउजर सपोर्ट नहीं करता है, वो एक्सेप्शन है। Safari browser does not support O G G format. अगर हम इसके सिंटैक्स की बात करें तो सिंपली हम इसमें लिखते हैं video, उसके बाद हम इसका सोर्स देंगे। सोर्स में हम फाइल नेम लिखेंगे, जो हमारा फाइल नेम होगा video का वो लिखेंगे। उसके बाद फाइल टाइप क्या है, video हम एम्बेड कर रहे हैं तो यहाँ video लिखेंगे और स्लैश में जो फॉर्मेट होगा हमारा, मान लीजिए हम M P four format use कर रहे हैं तो एम पी फोर लिखेंगे और फिर video को क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। यह हमारा ओपन टैग कहलाता है और ये क्लोज टैग कराता है। हम आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाएंगे अभी। अगर हम इसके एट्रीब्यूट्स की बात करें तो ऑटो प्ले इसका एट्रीब्यूट है, कंट्रोल एट्रीब्यूट है, लूप हो गया, म्यूटेड हो गया, पोस्टर हो गया, विड्थ हो गया, हाइट हो गया, प्रीलोड हो गया और सोर्स हो गया। एट्रीब्यूट अगर ऑटो प्ले की वैल्यू की बात करें तो ऑटो प्ले ही होता है, कंट्रोल का भी वैल्यू कंट्रोल होता है, लूप का भी वैल्यू लूप होता है, म्यूटेड का भी लूप म्यूटेड होता है और हमारा पोस्टर का यू आर एल होता है। और एट्रीब्यूट है विड्थ है मेरा, उसको हम पिक्सल में हमेशा लेंगे। हाइट है मेरा, उसको भी हमेशा हम पिक्सल में ही लेंगे। प्रीलोड है हमारा, वो ऑटो भी हो सकता है, नन भी हो सकता है और मेटा डेटा भी हो सकता है, जो डेटा आप फिक्स्ड करेंगे। सोर्स हमेशा हमारा क्या होगा, यू आर एल होगा। ये हमारे क्या थे, एट्रीब्यूट्स थे। और ये हम ऐसे video को कैसे एम्बेड करते हैं, चलिए हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं।
सबसे पहले हम यहाँ पे न्यू फाइल लेंगे, एक न्यू फाइल बनाएंगे और उस फाइल को सेव करेंगे। मान लीजिए इसको मैंने सेव कर दिया ऑडियो के नाम से, ठीक है, audio one dot H T M L extension लगाएंगे इसमें और इसको सेव कर देंगे। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एच टी एम एल, ठीक है। हम सब लाइन टेक्स्ट यूज़ कर रहे हैं, आप नोट पैड भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप मान लीजिए कुछ लिख दीजिए, जैसे मैंने यहाँ डेमो लिख दिया। उसके बाद आप बॉडी में आइए और बॉडी में यहाँ मैंने मान लीजिए एक हेडिंग ले लेता हूँ, एच टू हेडिंग ले लेता हूँ एक, यहाँ पे लिख देता हूँ क्लिक टू प्ले, उसके बाद आपको ऑडियो टैग लेना है ऑडियो को एम्बेड करने के लिए। तो यहाँ मैंने ऑडियो टैग ले लिया। ऑडियो के अंदर आपको एट्रीब्यूट ले लेना है कंट्रोल्स, ठीक है। अब इसके अंदर आइए, आप सोर्स लिखिए, सोर्स, ठीक है। यहाँ पे आपका फाइल का जो नाम है वो लिखिए, जैसे ये नाम है आपका यूट्यूब और इसका फॉर्मेट है मेरा एम पी थ्री, तो मैंने एम पी थ्री लिख दिया। और फाइल का टाइप लिखिए, कौन सा टाइप है, ऑडियो टाइप है, राइट, ऑडियो टाइप है। और कौन सा फॉर्मेट है, तो एम पी थ्री फॉर्मेट है, ओके। ये लिखने के बाद इसको आप सेव कीजिए, ठीक है, सेव कर दीजिए। और आप फोल्डर में जाके इसको फिर से क्या कीजिए, रन कीजिए।
YouTube.
देखिए ये।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.